वेरी वेरी इंपॉर्टेंट और फेमस सवाल सर्कल का, मस्ट do question. ऐसा नहीं कि आप केवल लेक्चर देखो और बस फिर बैठ जाओ, सवालों को पॉज करके मेरे साथ साथ सॉल्व करने की कोशिश करो। 9.25 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त C1 की जीवा PQ उस दूसरे वृत्त C2 को स्पर्श करती है जो C1 से संकेंद्रित है और C2 की त्रिज्या है 3। PQ की लंबाई ज्ञात करें। देखो भाई, दो सर्कल हैं C1 C2, दोनों का सेंटर एक ही है। C1 की रेडियस ज्यादा है, C2 की रेडियस कम है, ये भी पता लग गया मुझे। ठीक है भाई, तो दो सर्कल हैं मेरे प्यारे दोस्तों, बढ़िया सर्कल हैं दोनों, दोनों का सेंटर एक ही है। अभी बड़े सर्कल का नाम जो है ये C1 दिया है और छोटे सर्कल का जो नाम है वो C2 दिया है। ठीक है भाई, 9.25 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले वृत्त C1 की त्रिज्या जीवा PQ उस दूसरे वृत्त C2 को स्पर्श करती है जो C1 से संकेंद्रित है। ठीक है भाई, a chord PQ of circle C1 of radius 9.25 centimeter touches another circle C2 that is concentric to C1। ये C1 है एक बड़ा सर्कल, C2 है छोटा सर्कल, दोनों सर्कल का सेंटर एक ही जगह है, दोनों सर्कल का सेंटर है। अब बड़े सर्कल की कॉर्ड है मेरे दोस्त इस प्रकार से PQ, ये बड़े सर्कल की कॉर्ड है मेरे प्यारे भी इस प्रकार से यहां पर PQ, ये बड़े सर्कल की कॉर्ड है लेकिन ये छोटे सर्कल को बच्चों टच कर रही है। देखो टच कर रही है कि नहीं यहां पर, ये छोटे सर्कल को यहां पर टच कर रही है कि नहीं? आप बोलो सर खूब टची टची चल रही है। आपसे ही पूछा है PQ की लंबाई क्या होगी। यहां पे C2 यानी कि छोटे सर्कल की जो रेडियस है वो 3 सेंटीमीटर है, तो 3 आ गया। अभी टच कर रही है टेंजेंट और रेडियस के बीच में 90 डिग्री का एंगल होगा। आपको ये बात समझनी चाहिए मेरे दोस्तों कि भाई जैसा पिक्चर इस ब्लू लाइन के ऊपर है वैसा ही नीचे कोई भेदभाव तो दिख नहीं रहा, मुझे तो कोई भेदभाव दिख नहीं रहा, यानी कि जो लेंथ ऊपर है वही नीचे। अगर मैं कह दूं कि ये पॉइंट are है तो जो ऊपर पी आर है वही नीचे आर क्यू है। समझ में बात? सिमेट्रिसिटी से कोई गणित नहीं है, रीजनिंग है मेरे दोस्तों, ठीक है ना। जैसा ऊपर वैसा नीचे, कोई भेदभाव नहीं, दोनों सर्कल का सेंटर एक ही जगह है। छोटे की रेडियस 3 है, आपसे पीक्यू की लंबाई पूछी है, 90 डिग्री आपको मिल गया। तो बच्चों यहां लगती है पाइथागोरस थ्योरम। हमको पता है कि बड़े वाले सर्कल C1 की रेडियस 9.25 है, सेंटर दोनों को एक ही जगह, सेंटर से परिधि तक की दूरी तो रेडियस होती है, तो ये बड़े सर्कल की रेडियस नहीं होगी, सेंटर से सरकमफेरेंस पर पॉइंट पी है 9.25। बताओ आप बोलोगे हाँ जी सर बिल्कुल सही। अब मुझे ये निकालना है पी आर कितना होगा पाइथागोरस से, बताओ। सवाल के ऑप्शन में रूट वगैरह तो है नहीं, यानी कि ट्रिपलेट लग रहा होगा, कौन सा ट्रिपलेट लग रहा है यही पहचानना है आपको। ये 9.25 है, 9.25 का मतलब 9 प्लस 0.25 और 0.25 का मतलब है 1/4, देखिए नौ चौक छत्तीस एक सैंतीस बटे चार, सैंतीस को देख के कुछ घंटी बजी, बारह पैंतीस सैंतीस, बारह तो है नहीं, ये तीन है, तीन का मतलब है बारह बटे चार। अरे वाह ठीक है, यानी कि बारह पैंतीस सैंतीस का ट्रिपलेट लग रहा है यहां पर, बस बटे चार कर दिया, बटे चार, बारह का बटे चार तीन लिख दिया, सैंतीस को बटे चार करके नाइन पॉइंट टू फाइव लिख दिया, यानी कि ये जो लेंथ आएगी पैंतीस बटे चार आएगी, थर्टी फाइव बाई फोर, ये जो लेंथ आएगी पैंतीस बटे चार होगी, ये नीचे भी पैंतीस बटे चार होगी, तो पी क्यू होगा पैंतीस बटे चार, पैंतीस बटे दो हो जाएगा, पैंतीस बटे दो मतलब साढ़े सत्रह आएगा, C option answer. Thirty five by four plus thirty five by thirty five by two हो जाएगा, थर्टी फाइव बाई टू मतलब सेवनटीन पॉइंट फाइव। बताओ तो ऐसा कभी भी कोई सवाल आएगा बच्चों तो कैसे करेंगे, ट्रिपलेट से, पाइथागोरस थ्योरम लगा के। आप बोलोगे हाँ जी सर समझ में आया। आपके सामने आकृति दी है, एबी केंद्र ओ वाले अर्धवृत्त एडीसीबी का व्यास है, ये एक सेमी सर्कल है, ओ इसका सेंटर है, एबी डायमीटर है, एंगल डीओसी 44 डिग्री है डीओसी, और एसीबीडी एक दूसरे को पी पर काट रहे हैं, आपसे डीपीसी पूछा है, डीपीसी। ठीक है भाई, अच्छा लग रहा है देखने में सवाल। ओ इस सेमी सर्कल का सेंटर है, ये वाला एंगल 44 डिग्री का है, 44 डिग्री का, दिस इज 44 डिग्री। ये लाइन ऐसे खींच दिए तिरछी तिरछी एसीबीडी, ये पी पर काटना, ये वाला पॉइंट पी है, और आपसे ही पूछा है कि ये डीपीसी क्या होगा, डीपीसी बनाए। देखो जब भी सेमी सर्कल की बात होगी तो ये थ्योरम लगनी लगनी है कि अर्धवृत्त में आप सेमी सर्कल में कहीं भी कोई एंगल बनाओ हमेशा 90 डिग्री का होता है, अर्धवृत्त में बना कोण हमेशा समकोण होता है। ये थ्योरम लगे ही लगेगी और कोण की बात चल रही है। तो अगर मैं यहां पे ए से डी को मिला देता हूं तो मैंने कोई गलती की क्या? नहीं, ये वाला एंगल 90 डिग्री होगा भाई, ये सेमी सर्कल में बनना है 90 डिग्री का। अब आप मुझे एक बात बताओ, ये 44 डिग्री है, ये किस आर्क, एंगल डीओ, एंगल डीओसी तो इस आर्क द्वारा है, इस आर्क डीओसी द्वारा सेंटर पे डीओसी 44 डिग्री है, तो सेम आर्क द्वारा सरकमफेरेंस पे बनना है डीएसी, सेम आर्क द्वारा परिधि पे बनना है डीएसी आधा होगा, ये 44 का आधा 22 डिग्री होना चाहिए कि नहीं? आप बोलोगे हाँ सर ये तो 22 डिग्री होना चाहिए, होना चाहिए। आप जानते कि अगर कोई सर्कल है, ये सेंटर है, तो अगर सेंटर पे अगर एंगल थीटा है तो सरकमफ्रेंस पे आप कहीं भी बनाओ, कहीं भी, वो आधा बनेगा थीटा बटे दो, तो यही तो है। इस आर्क द्वारा सेंटर पे 44 है तो सरकमफ्रेंस पे 44 का आधा 22 डिग्री। क्या अब आपको इस सवाल अपने अंत की तरफ बढ़ता नहीं दिखाई दे रहा? अब ये जो एंगल है, ये जो एंगल है जो आपसे पूछा गया सवाल के अनुसार, ये इस ट्रायंगल डीएपी का बाह्य कोण है। डीएपी को देखो, डीएपी को, डीएपी का बाह्य कोण है, इस भुजा को आगे बढ़ा के बनाया गया है। तो बाह्य कोण की एक्सटीरियर एंगल की जो वैल्यू होती है अपोजिट इंटीरियर एंगल का सम होती है। ये टोटल 90 है, ये 22 है। 90 में 22 जोड़ूंगा तो कितना आएगा ये एंगल? 90 जमा 22 112 डिग्री का टोटल कोण होगा, 112 डिग्री ही इस सवाल का आंसर है, पहला ऑप्शन। कितना प्यारा मन लुभावना ऑस्कर विनिंग क्वेश्चन है।